तो जैसा कि आपको पता है कि हम डाइबसिटी ओफ लाइफ पे हैं यूनित नमबर नाइन के बुलेट पॉइंट या पॉइंटर ग्रूप में कर सकते हो जैसे डीबीटी को लोगों ने डिसकस करा था बाइन्फॉरमेटिक्स और माइक्रोबिल बाइटेकनलोजी सेम उसी तर कर रहे हैं और यूनित नमबर नाइन में सिर्फ डाइवर्सिटी को ही नहीं उससे एर्दिगर्ट मॉलिकुलर और सेल बैलोजी और थोरा बहुत आपके दिमाग के साथ भी आपके दिमाग को भी यहां पर ट्रेंड कर रहे हो कि आप कैसे सोच सकते हो किसी चीज को वो भी ह आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप आई बटन पर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं और हमारे चैनल को एक्स्प्लोर कीजिए डेफिनेटली आपके सारे एक्जाम क्लियर होंगे फिर यहां कोस्ट बिना किसी पैसे चलिए सुरू करते हैं आज का आज का वीडियो लाइट एंड डार्क रीजन एलाउंग दे लेंथ ओफ और क्रोमोजोम प्रोडियोजड आफ्टर स्टेनिंग विड़ डाई चलिए इसको थोड़ा ध्यान समझे हैं जब भी आप क्रोमोजोम की बात करते हो तो क्रोमोजोम में आपका डीने होता है जो डीने का माल लो की ये डीने का एक स्टेच है इस डीने के स्टेच में दो चीजे मलब दो चीजे होती हैं एक दो रीजन होता है मान सकते हैं वो भी अल्टर्णिट एक रीजन ये दूसरा ये तीसरा रीजन ये चौथा ये पांच वाई ये जो रीजन मैंने बनाया ये रीजन इक जॉन कहलाता है ये रीजन इंट्राउन कहलाता है इक जॉन जो है वो ट्रांस्क्रिप्शनल एक्टिव होता है क्या होता आपका ट्रांस्क्रिप्शनल एक्टिव होता है और ये जो होता है वो ट्रांस्क्रिप्शनल इन एक्टिव होता है इंट्राउन इससे जो है जो इक्जॉन का पोर्षन है वो जो क्रोमेटिन का रीजन होता है उसे हम बोलते हैं यू क्रो मैटिन और जो इंट्राउन वाला पोर्षन है जो ट्रांस्क्रिप्शनली इनेक्टिव होता है उसे बोलते हैं हाइपर क्रोमेटिन अब जैसे हम hyperchromatin की बात करेंगे ये क्या हो गया है ये condensed होता है condensed होता है और अगर condensed है मतलब high amount high amount of die लेगा और अगर high amount of die लेगा मतलब ये आपका dark band बनाएगा या dark reason बनाएगा इसी का opposite होगा आपका u chromatin के case में u chromatin के case में ये less condensed होता है तो less amount of die लेगा और less amount of die लेगा तो light band बनाएगा compared to dark band जिसको हम बहुत ही जादार easily देख सकते हैं माइक्रोस्कोप के अंदर CSIR अगर पूछा गया होगा तो definitely हम आने वाले series में किसी ने किसी में उस बात को discuss करेंगे तरूर जो band technique है can be used to assess the difference in the chromosome morphology between the different species हम क्या करते हैं band technique का use करके दो different species की chromosome की morphology को पता लगाते हैं और chromosome की morphology से हमें क्या पता चलेगा कि कौन सार रीजन जो chromosome का है वो किस species में active है यह हमें पता लग जाता है band technique से यहाँ पर एक term लिखा है dendrogram used in numerical taxonomy for any graphical drawing or diagram giving a tree-like description of taxonomic system representing morphological और phonetic similarities dendrogram इसके लगाई कौन सा ग्राम होता है तो dendrogram क्या होता है morphological और overall similarities के base पे हमें tree-like photo बनाते हैं या tree-like एक drawing बनाते हैं या कर सकते हो कि phonetic classification करने पे जो result आता है उस result को सो करने वाला tree-like structure जो होती है उसे हम dendrogram कहते हैं अब जब भी हम taxonomy करते हैं molecular taxonomy करते हैं तो molecular taxonomy यहां पर taxonomy molecular taxonomy दो चीज़ों पर डिपेंड मलब एक चीज़ पर डिपेंड करती हैं वो है हमारा molecular data और molecular data में दो चीज़े हो सकती है एक protein data हो सकती है protein as a data use करें और दूसरा DNA as a data use करें प्रोटीन जो होती है वो आपकी amino acid के बनी होती है और DNA जो होता है वो nucleotides है protein और DNA में सबसे बड़ा difference है कि एक amino acid जो होती है एक codon से code होती है और यह codon जो है 3 nucleotide molecules से बना होता है तो जैसे ही यहां पे एक amino acid 3 से हो रहा मतलब 2 amino acid के लिए amino acid के लिए 6, 3 amino acid के लिए आपके पास 9 मतलब amino nucleotide की संख्या DNA का amount हमेशा ज़्यादा होगा compare to the protein तो अगर हमें variation check करना है तो हम nucleotide में जब देखते हैं तो हमारे पास compare करने की sites बढ़ जाती है अगर हम एक amino acid दूसरे amino acid तिसरे amino acid को compare कर रहे हैं वहीं पे अगर हम DNA को compare करते हैं तो DNA को compare करने पे एक amino acid के अंदर भी 3 site होती है और 3 amino acid के लिए मेरे पास 9 site होगा तो 9 site पे variation होने की possibility सबसे ज़्यादा है compare to protein के तो अगर हम variation की बात करते हैं तो variation in the DNA is always higher as compared to the variation in the protein क्योंकि number of sites ज़्यादा होता है एक reason यह है दूसरा reason है कि जो DNA में मैंने kodon की बात करा उस kodon में 3 होते हैं एक दो और 3 जो 3 होता है इसे हम vowel position करते हैं और इस position पे अगर variation होता भी है तो यह same amino acid को code करते हैं मतलब amino acid आपका एक हो सकता है बट possibility है कि third position of the kodon different हो मतलब तीसरे position पे अगर हम kodon में amino acid मतलब kodon को change kodon के nucleotide को change भी करते हैं तो same amino acid होती है जिसे हम residency of kodon भी करते हैं मतलब एक amino acid को different different type के kodon code कर सकते हैं more than one kodon code कर सकते हैं but more than one kodon का क्या मतलब है कि kodon में nucleotide में difference होगा variation होगा but amino acid में नहीं due to the reason DNA में हमारा ज्यादा variation पाए जाता है compared to protein इसलिए हम DNA database को ज्यादा यूज करते हैं for the classification अब इसी का उल्टा यहां पे लिखा है कि more similarities in the protein as compared to the DNA हमारा क्या है protein में ज्यादा similarity होगा DNA के compare में एक term होता है yellow enzyme yellow enzyme वो enzyme होती है जो function same करती है but वो code different allele से होती है yellow enzyme क्या है जो function same करती है but code किस से होती है different enzyme से होती है और allele से होती है but yellow enzyme अगर हमें पता लगाना है तो हम पता कैसे लगाते हैं electrophoretic mobility चुकि different allele से हो रहा है the reason is that electrophoretic mobility जो है yellow enzyme की अलग होगी nucleotide variation से हमारा एक protein code हो रहा होगा और उस protein के code से उस protein के code से क्या होगा उसमें electrophoretic mobility में change आएगा और electrophoretic mobility में अगर change है तो हम इस से yellow enzyme का पता लगा सकते हैं उसम सेम है yellow enzyme का बट उनका और जन अलग है वो code क्या हो रहे दो different allele से और दो different allele का क्या मतलब होता है कि उनका nucleotide vary करेगा nucleotide में change होगा allele का मतलब होता है alternate form of the gene और alternate form of the gene का क्या मतलब है कि उसके और मतलब उस जीन है इसका अगर alternate form यह है तो यह दोनों में alternate होने का मतलब यह कि प्रोड़क्ट तो सेम है बट इन में कुछ न कुछ variation होगा जो variation क्या होगा nucleotide level पे होगा तो इससे decode होने वाला protein enzyme जो है उनकी electrophoretic mobility different different होती है आप सीधे याद कर सकते हो कि yellow enzyme की electrophoretic mobility different different होती है पर yellow enzyme different different allele से code होते हैं बट function same होता है yellow enzyme have been used for making a systematic inference at the species and subspecies level and the gene flow between the population yellow enzyme use case क्यों करते हैं किस कारण से किस purpose से करते हैं taxonomy diversity में तो हम इसका use करते हैं species या sub species level पे systematic inference पता लगाने के लिए या gene flow पता लगाने के लिए कि एक population और दूसरे population में gene flow हो रहा है या नहीं को कि yellow enzyme different allele से आ रहा और allele का transmit कैसे हो रहा होगा gene flow से एक population से दूसरे population में जा रहा होगा that is a possible reason इस सब के ओपर मैं descriptive video कभी न कभी बनाऊंगा जितना ज़्यादा आपका support रहेगा उतना ही ज़्यादा मैं video आपके लिए बनाता रहा होगा support अभी भी कम है इसलिए मैं video नहीं उतना बना पाता हूं लेकिन definitely मैं कोसिस यह कर रहा हो कि आपको ज़्यादा ज़्यादा हो सके due to the reason मैं pointer के रूप में ला रहा हूं यह सब चीजे पर इस सब चीजों को जब मैं पढ़ाऊंगा definitely आपके दिमाग में बिल्कुल clear चीजे बनेगा कि क्या हो रहा हैं जब भी हम similarity करते हैं तो उसी तरह उसी में हम similarity coefficient पताल करते हैं और similarity coefficient यूज होता है similarity matrix used to create the similarity matrix and develop the phenogram which is a tree-like network expressing the phonetic relationship in numerical taxonomy यहां पर तो तीन चब सब्सक्राइब निमेरिकल टेक्सोनोमी निमेरिकल टेक्सोनोमी को हम phonetic taxonomy करते हैं phonetic taxonomy का जो result होता है उस result में जो tree-like structures में दिखते हैं that is known as phenogram and the phenogram develop हम करते हैं कैसे similarity matrix से और similarity matrix कैसे develop करते हैं similarity coefficient okay cytochrome c is a highly conserved 12 kilo dalton protein consisting of a single 104 amino acid peptide and the single heme group because of its ubiquitous nature sequence homology cytochrome c has been a model protein for molecular evolution एको सबसे पहले cytochrome c जो है 12 kilo dalton की एक protein है जिसमें 104 amino acid है अगर 104 amino acid है तो यह कितने nucleotide से code हो रही है एक amino acid 3 से तो 104 कितना हो गया 12 1 और 3 तो 3 4 जा 12 और 1 और 3 3 1 12 कितने nucleotide से code हो रही है बट अगर हम आप से पूछे किसके reading frame में कितने nucleotide होंगे तो इसी के साथ आपको 3 और add करना है क्यों क्योंकि stop codon की भी nucleotide हो होते हैं मतलब आपका हो जाएगा 315 that is a reading frame amino nucleotide 104 312 nucleotide से code हो रहे होंगे और इनका protein का जो weight है वो 12 kilo dalton है पर यह क्या है cytokrom C या ubiquitous nature में होता है मतलब हर animal में पाएदाता है और इनकी जो sequence है वो homologous sequence है मतलब बहुती ज़्यादा similarity सो करती है दिखाती है कि इनके parent जो है वो cytokrom C के वो same थे वहाँ से ये बाद में divers होते होते present time के जो cytokrom C पाएदाते उस तरह में पाएगे है that is the reason या इसे हम molecular evolution में as a model protein use करते हैं अगला यहां पर है कि molecular and the genetic similarities is not used as a numerical taxonomy numerical taxonomy या phonetic taxonomy में हम molecular या genetic similarity नहीं consider करते हैं उसमें हम overall similarities पर बात करते हैं morphological similarities पर बात करते हैं oh ut in the numerical taxonomy is compared on the basis of observable morphological feature वह उने बोला न है you out operational observe unit होता है जो taxonomy में यूज करते हैं observable unit for taxonomy तो इसमें जो numerical taxonomy होता है उस समय में हम observable morphological features यूज करते हैं ना की molecular या genetic similarity यूज करते हैं जब यह similarity उमलाटी पर बात आती है तो दो तरीके के questions से पूछे जाते हैं दो similarity index होती है एक होता है similarity matrix coefficient और दूसरा होता है zaccard similarity index दोनों पर कभी-कभी numerical पूछ लिए जाता है और numerical के लिए आपके पास formula पता होना चाहिए formula के लिए मैंने नीचे कुछ बाते दे रखी है उसको समझने से पहले हम एक matrix आपको बना दे जैसे मतलब क्या है कि एक matrix आपको मालो ए बी सी है ए बी सी है ठीक है मालो ए बी सी नहीं यहाँ पे इन दोनों में similar है फिर इससे जब हम पढ़ाएंगे आपको यह तब समझ में आएगा अभी हम इसको अगर करते तो इस यहां पर बन जाता है तो इसको रहने दीजिए आप इसको यहां पर सिधे याद कीजिए कि जैकार्ड similarity complex index जो है जिसे हम जैकार्ड similarity coefficient करते हैं जैकार्ड नामक scientist ने बताया था और इसमें हम दो सेट को देखते हैं कि members are shared or are distant मतलब जैकार्ड similarity index का use हम करते हैं दो सेट को देखने के लिए कि उसके जो सेट मतलब compare the member for the two set to see which members are shared और which are distant मतलब कौन से member के जो मतलब पूरबस है जो ancestor है वो share कर रहे हैं कौन से दो member और कौन different different है जब भी हम जैकार्ड similarity coefficient को measure करते हैं तो यह 0 से 100% आता है अगर 100% हमारा जैकार्ड similarity है मतलब वो हमारा क्या है more similar है अगर आपके पास 100 है मतलब more similar है और अगर 0 है तो more मतलब unrelated है मतलब हो गया यहां पर आप यह मान सकते हो कि इस तरह से एक कोई कौन एक इस तरह से आपका कोई वो होगा यहां पर मान लेजिए कि यह character अगर present है तो और अगर दोनों में present है तो यह हो गया एक में present है मतलब one one हो गया यहां पर 0 है यहां पर 0 है अगर इसमें present है एक में present है तो यह हो गया इसमें present है यह हो गया यह 00 मतलब यह absent है इस condition में क्या है कि present absent इसमें भी है present present इसमें present तो इस तरह के से हम एक मैट्रिक्स बनाते हैं और उस मैट्रिक्स से हम जैकार्ड को फेशियंट निकालते हैं अब यह यहां पर लिखा है कि higher the percentage more similar the two population और जैसी निकालते कहते हैं m11 matrix 11 upon matrix 11 plus matrix m0 plus matrix 01 मतलब इस value में यहां पर इस matrix में जो यहां पर value होगा इस value को इस value इस value और इस value तीनों value से add करके हम divide कर दे तो उसे हम जैकार्ड को फेशियंट कहते हैं जहां पर m matrix है a और 0% और absence है तो यह condition जो होती है इस condition को हम जैकार्ड को फेशियंट बोलते हैं यह formula आप याद कर लो यहीं पर दूसरा similarity matrix को फेशियंट में हम इस वाले portion को भी add कर देते हैं मतलब क्या करते हैं कि यहां पर देखिए यहां पर लिखा हुआ है कि M11 मतलब बोथ condition में present और बोथ condition में absent को हमने add कर दिया इस वाले में M00 को से फाम add कर दें नीचे हम वही same M11 M10 M01 M00 इस तरह से हम इन दुका जब ratio निकालते हैं तो वह हमारा similarity matrix को फेशियंट आता है इसके उपर numerical बहुत बार पूछा गया है और यह simple भी होता है को कि math के portion होते है पैलोजी वालों के प्लस पॉइंट है कि जो math के portion होता अगर आप उसको attempt करते हो तो definitely आप सही कर सकते हो reason उसके पीछे कि वहां पर math ज्यादा complex नहीं पूछा जाता तो अगर आप पर यह video समझ में आया है वीडियो को लाइक करके चैनल को subscribe करके बेल आइकन को hit कर लिजिए इसका पीडियो आपको बहुत जल्द मिल जाएगा पीडियो आप कहां से पा रहे हो आपको पता होगा पीडियो आपको मिला है कहां पर community post में जाके इस पे नहीं है, वो मोल बायो पे है, और इससे पहले बायो कमेस्ट्री और सेल बैलोजी के अलरेडी उस तरह के कुश्चन्स या प्रैक्टिस सीजन में डाल चुका हूँ, तो आप उसको भी जाके चेक कर सकते हूँ, तो बिलकुल फिरी है, कोई भी यहां पे कितना भी एक भी पैसा आपका नहीं पर रहा हूँ, तो यूज दिस रिसॉर्सर्स तो इंप्रोव यॉर नालेज, थैंक यू फर वाचिंग दिस वेडियो,